हेलो दोस्तों, मैं हूँ प्रीतम और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मसालेदार fish curry की recipe. इस fish curry की recipe को आज मैं बहुत ही आसान और अलग तरीके से बनाना बताऊंगी। अगर आपने इस तरीके से एक बार fish curry बना ली तो बार बार आप इस तरीके से बनाना पसंद करेंगे। ये इतनी टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो एक बार इस टेस्टी fish curry की recipe को ज़रूर ट्राई करें। Fish curry बनाने के लिए हम सबसे पहले एक मिक्सी के जार में डेढ़ टेबल स्पून काले वाले सरसों डालेंगे। अब इसमें दो टेबलस्पून पीले वाले सरसों डालेंगे। अब आप यहाँ चाहें तो किसी भी एक कलर के सरसों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद 20 से 25 लहसुन की कलियाँ डालेंगे। अब इसमें पाँच हरी मिर्च और तीन लाल सूखी मिर्च डालेंगे। अब मैं यहाँ दोनों तरह के मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो किसी भी एक तरह के मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इनकी क्वान्टिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कर सकते हैं। अब इसमें एक चौथाई कप पानी डालेंगे और इसका बिल्कुल बारीक और स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। और यहाँ मैंने बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना लिया है, ये देखिए। Fish curry में आप जितना बारीक और स्मूथ पेस्ट बनाएंगे, ग्रेवी उतनी ही परफेक्ट बनेगी। अब हम इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब अगर आपको पीसते समय पानी कम लगे तो ज़रूरत पड़ने पर आप इसमें थोड़ा पानी और डालकर बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना सकते हैं। अब हम जार में थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाले जो जार में लगे हैं उन्हें भी हम निकाल कर बाउल में डाल सकें। और यहाँ हमारा बहुत ही स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार है। अब हम इन्हें साइड में रखेंगे। और अब फिर से मैंने वही जार लिया है और इसमें हम तीन टमाटर को रफली काट कर डालेंगे और इन्हें भी पीस कर पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए, यहाँ मैंने टमाटर का प्यूरी बनाकर तैयार कर लिया है। इसे भी एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसे भी हम साइड में रखेंगे। यहाँ मैंने एक बाउल में 500 ग्राम fish लिया है। अब मैं यहाँ rohu fish का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप कतला या अपने पसंद की कोई भी fish का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे मैंने अच्छे से धो कर लिया है। और अब हम इसे मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले इसमें हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। और अब इसमें एक टेबल स्पून अदरक लहसुन पेस्ट डालेंगे और उसके बाद तीन टेबल स्पून ये जो हमने मसाला तैयार किया है वो इसमें डालेंगे। इस मसाले को डालकर fish को मैरिनेट करने से fish में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो इस मसाले को fish में ज़रूर डालकर मैरिनेट करें। अब सभी चीज़ों को fish के साथ मिक्स करने के बाद हम इसे 10 मिनट के लिए रखेंगे। अब हमारी सारी तैयारी हो चुकी है। और अब मैंने यहाँ एक पैन को गैस पर चढ़ाया है। fish fry करने के लिए इस तरह के चौड़े बर्तन का ही इस्तेमाल करें, इससे fish बिल्कुल एक जैसा फ्राई होता है। अब हम इसमें आधा कप सरसों तेल डालेंगे। Fish curry बनाने के लिए या fish fry करने के लिए कोशिश करें कि सरसों तेल का ही इस्तेमाल करें। अब तेल को बहुत ही अच्छे से बिल्कुल इसमें धुआं आने तक इसे गर्म करेंगे। उसके बाद इसमें ये fish के पीसेस एक एक करके सावधानी से डालेंगे और इन्हें तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। और जब एक तरफ से fish fry हो जाएंगे तब हम इन्हें इस तरह से एक फोक की मदद से पलट लेंगे। अब ये देखिए, क्योंकि यहाँ तेल बहुत ही अच्छा गर्म था और fish भी बिल्कुल फ्रेश थी, इसलिए एक भी पीस पैन में चिपका नहीं है।
अब हम दूसरी तरफ भी मीडियम फ्लेम पर तीन मिनट फ्राई करेंगे और जब ये दूसरी तरफ से भी ब्राउन हो जाए तब हम इसे हाई फ्लेम पर पलटकर एक से दो मिनट और क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। और ये देखिए, अब यहाँ सारे पीसेस अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे। अब यहाँ मैंने सारे पीसेस को प्लेट में निकाल लिया है। ये देखिए, ये कितने अच्छे से fish fry हुए हैं। आप इन्हें चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अब मैंने यहाँ फिर से गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाया है और इसमें fish fry करने के बाद जो तेल बच गया था वो इसमें डालेंगे और दो टेबलस्पून सरसों तेल और ऐड करेंगे। और अब तेल के गर्म होने के बाद इसमें हाफ टेबल स्पून खड़ा जीरा और हाफ टेबल स्पून मेथी दाना डालेंगे और इन्हें 15 से 20 सेकेंड चटकने देंगे। अब इसमें एक मीडियम साइज़ के प्याज को बिल्कुल बारीक चॉप करके डालेंगे और दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, या फिर जब तक कि ये ब्राउन नहीं हो जाता है तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। उसके बाद फ्लेम को लो करके इसमें हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इस तरह से हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालने से ग्रेवी में कलर बहुत ही अच्छा आता है। वैसे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैंने सिर्फ कलर के लिए डाला है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और अब तुरंत ही जो हमने सरसों का मसाला पीस कर तैयार किया था वो इसमें डालेंगे और बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। और बॉल में थोड़ा पानी डालकर मसाले वाला पानी भी इसमें डालेंगे और दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। और मसाले हल्के से फ्राई हो जाए तब हम इसमें पिसा हुआ टमाटर डालेंगे और बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। नमक यहाँ पर ध्यान से डालें क्योंकि हमने fish में भी नमक डाल रखा है। उसके बाद हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर और एक टेबल स्पून धनिया पाउडर डालेंगे और मिक्स करेंगे। और अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर ढककर 10 मिनट तक पकाएंगे ताकि मसाले अच्छे से पक जाएं और मसाले की खुशबू भी बरकरार रहे। और ये देखिए 10 मिनट के बाद मसाले बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं और तेल भी ऊपर आ गया है। मैंने बीच में दो बार इसे चलाया था जब हम इसे ढककर पका रहे थे। इससे मसाले कढ़ाई में चिपकेंगे भी नहीं और बहुत ही अच्छे से पक जाएंगे। अब इसे तीन मिनट खुले में लगातार चलाते हुए फ्राई करेंगे। और जब मसाले बहुत ही अच्छे से भुन जाएं और ये थोड़ा लाल जैसा दिखने लगे तब हम इसमें दो कप गर्म पानी डालेंगे और बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद मुझे यहाँ ग्रेवी थोड़ी थिक लग रही है तो मैं यहाँ आधा कप पानी और डाल रही हूँ। वैसे आप ग्रेवी अपने पसंद के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। और अच्छे से मिक्स करने के बाद एक टेबलस्पून कसूरी मेथी क्रश करके डालेंगे और फिर से मिक्स करेंगे। अब इसे ढककर दो से तीन मिनट ग्रेवी को बॉईल करेंगे। और ये देखिए यहाँ हमारी fish के लिए ग्रेवी बिल्कुल तैयार है। और ये देखिए सारा तेल ग्रेवी के ऊपर कैसे फ्लोट हो रहा है। तो बस अब हम इसमें सारे fish के पीसेस डाल देंगे उसके बाद थोड़ी सी फ्रेश कटी हुई धनिया की पत्ती डालेंगे और हल्का सा मिक्स करेंगे। अब इसे ढककर दो मिनट मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे ताकि ग्रेवी का टेस्ट fish में अच्छी तरह से समा जाए। और देखिए दो मिनट के बाद हमारी बहुत ही टेस्टी मसालेदार fish curry बनकर बिल्कुल तैयार है। और fish डालने के बाद ढककर दो मिनट से ज़्यादा बिल्कुल भी ना पकाएं, नहीं तो fish जो है वो ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी और टूटने लगेगी। और यहाँ आप देख सकते हैं fish curry का टेक्सचर और fish भी ज़्यादा कुक नहीं हुआ है। तो बस अब हम फ्लेम को बंद करेंगे और इन्हें सर्व कर लेंगे। और ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी मसालेदार होटलों से भी बहुत ही अच्छी fish curry बिल्कुल तैयार है। सच में दोस्तों ये इतनी मज़ेदार बनी है कि अगर आपने इसे एक बार इस तरह से बनाकर खा लिया तो ये fish curry आपकी फेवरेट हो जाएगी। और आपने तो देखा ही इसे बनाना कितना आसान है। इस fish curry को आप रोटी या चावल किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। ये दोनों के साथ ही बहुत ही टेस्टी लगती है। तो एक बार इस लाजवाब fish curry की recipe को ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी मेहनत या मेरी video का पसंद आता है तो प्लीज़ video को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलूंगी अगली video में एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।